इसका नाइन्थ पार्ट देखिए, cos of sine inverse one by four plus sec inverse four by three. यहाँ इसके एंगल में दो वैल्यूज हमें दे रखी हैं, तो दोनों को आप अलग-अलग वैल्यूज के बराबर मान लेंगे। जैसे let sine inverse of one by four को हमने मान लिया a and sec inverse of four by three को हमने मान लिया बी। अब आप समझो कि जब इंच की जगह पे आप ए प्लस बी रखोगे तो cos of A plus B हमारे पास बराबर होता है formula that is cos A cos B minus sine A sine B के बराबर होता है, सिंपल। तो हमारे पास हमें वैल्यू चाहिए इन सब की, जो हम यहीं से निकालेंगे। ज़रा देखिए कि साइन की जो वैल्यू है वो कहाँ से कहाँ होती है। साइन इनवर्स की, साइन इनवर्स की वैल्यू होती है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो ए यहाँ पर मिलेगा, इसको इधर ले आएंगे तो sine A is equal to one by four, minus pi by two से पाई बाई टू यानी जीरो से माइनस पाई बाई टू, ये होता है फोर्थ क्वाड्रेंट। तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू यानी हम फोर्थ और फर्स्ट क्वाड्रेंट के बीच की बात कर रहे हैं। अब जो साइन है वो पॉजिटिव कहाँ होता है, फोर्थ में कि फर्स्ट में? वो फर्स्ट में पॉजिटिव होता है, यानी जो ये ए है वो डेफिनेटली जीरो से पाई बाई टू है and A is from zero to pi by two. आप रीजन बता सकते हैं because sine A is positive, that's why हमने ये कह दिया। अब साइन ए हमें मिल गया, हमें कॉस ए भी चाहिए, वो हम यहीं से निकाल लेंगे। कॉस ए बराबर होगा under root one minus sine square A. आप बोलो सर रूट से वैल्यू प्लस माइनस आएगी, डेफिनेटली, बट यहाँ केवल पॉजिटिव आएगी क्योंकि जो ए है वो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है। वैल्यू रख दो यहाँ पर वन माइनस वन अपॉन सिक्सटीन यानी sixteen minus one upon sixteen, तो यहाँ आ गया ऊपर रूट फिफ्टीन और नीचे root sixteen, so root fifteen by four, ये आ गई कॉस ए की जो वैल्यू है वो आ गई root fifteen by four. Cos A मिल गया, साइन ए मिल गया, यहां से हमें बी वाली वैल्यूज और चाहिए। जो सेक इनवर्स की वैल्यू है वो कहां से कहां हो सकती है, जो बी है आपका वो होगा जीरो टू पाई और इसमें पाई बाई टू नहीं होता हमारा।
इसको इधर लाएंगे तो sec B is equal to four by three. अब zero to pi, zero to pi यानी फर्स्ट और सेकेंड क्वाड्रेंट, बट इसमें पाई बाई टू जो पॉइंट है वो नहीं है आपका, this point is not included. अब सेक जो है वो पॉजिटिव आ रहा है। सेक पॉजिटिव कहाँ होता है? फर्स्ट और सेकेंड क्वाड्रेंट में। सेकेंड में तो हो ही नहीं सकता, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, यानी जो एंगल है वो डेफिनेटली फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहा है। तो यहां पे हम कह सकते हैं कि जो बी है वो कहां पर है आपका, जीरो से pi by two, but pi by two वहां पर नहीं है तो पाई बाई टू पर ओपन इंटरवल लगाना है। तो ये सेक बी आ गया। कॉस बी क्या होता है? कॉस बी होता है वन अपॉन सेक बी, यानी कि one upon four by three, three को ऊपर ले आएंगे so three by four. Cos B मिल गया, कॉस बी मिल गया तो साइन बी हमें इसी से मिलेगा। साइन बी किसके बराबर होता है? वो होता है under root one minus cos square B. अब आप बोलो सर रूट से प्लस माइनस, डेफिनेटली, बट जो बी है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो वैल्यू नेगेटिव तो नहीं हो सकती, वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहेगी। तो यहां पे आप रख लीजिए one minus cos square B, यानी थ्री का स्क्वायर नाइन, that is four का सिक्सटीन। तो यहाँ पे आ गया sixteen minus nine by sixteen, that is seven by sixteen. अब सेवन का रूट तो सेवन ही रहेगा, that is root seven, और रूट सिक्सटीन हो जाएगा फोर। कुछ नहीं करना, अब सारी वैल्यू जो हमने निकाल ली वो यहां पुट कर दीजिए। तो ये आ गया कॉस ए कितना आया है root fifteen by four, cos B कितना है, cos B is three by four, minus sine A है हमारे पास वन बाई फोर, साइन बी है root seven by four. LCM लोगे तो सिक्सटीन, ये बन गया three root fifteen minus root seven, यानी जो इस टर्म को सॉल्व करने पर वैल्यू है वो आ रही है three root fifteen minus root seven upon sixteen, that is the solution of this. तो आपने पहले इन्हें ए और बी माना, फिर आपने ये पहले करके देख लेना, cos of A plus B ये आ गया, फिर आपको ये माइंड में क्लियर हो जाएगा कि आपको वैल्यूज क्या-क्या चाहिए। साइन ए वहां से मिल गया, साइन, अ, कॉस ए मिल गया, साइन बी कॉस बी चाहिए, सीधी वैल्यू पुट करी और हमें सोल्यूशन मिल गया है।